बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का जो पेपर होता है आपका sanskrit का। sanskrit में कई पेपर आपको देखने को मिलेंगे, जिनमें से आपका SAN-307 का जो पेपर है आपका, जिन छात्र छात्राओं का, उनके लिए यह लेक्चर है पूर्ण रूप से, ठीक है। यानी अगर आपका पेपर जो है दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का sanskrit का है, ba 6th semester में आप हैं और दूसरा पेपर आप देने जा रहे हैं, ठीक है, 307 वाला, तो आपके लिए ये लेक्चर है। एस एन मतलब SAN-307 में आपको योग और प्राकृतिक चिकित्सा का फर्स्ट यानी कि, अ, प्रथम प्रश्न पत्र देखना होता है, और दूसरा जो आपका पेपर होगा SAN-308 वाला, उसमें आपको योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा का सेकंड वाला पोर्शन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोनों एक प्रकार से मैं समझने का प्रयास करूंगा। हालांकि 10-12 दिन पहले मैंने एक वीडियो दी थी योग और प्राकृतिक, प्राकृतिक चिकित्सा की, जो आपके दोनों पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आपको दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय की पर्टिकुलर वीडियो एक दी जाए जो कि 307 वाले कोड से रिलेटेड हो। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में जो कि आपकी परीक्षा में बन सकते हैं। देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। ओके, चलें, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। योग की सर्वोच्च अवस्था है, बताएं योग की सर्वोच्च अवस्था क्या होती है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? योग की सर्वोच्च अवस्था बताएं। योग की सर्वोच्च अवस्था होती है आपकी राजयोग। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। नवधा भक्ति में सम्मिलित नहीं है। नवधा भक्ति में आपका क्या सम्मिलित नहीं है? देखें आत्मनिवेदन ये सम्मिलित है, ठीक है। इसके अलावा दास भक्ति, दास्य भाव की भक्ति भी संकलित है, ठीक है। और अगला आपका जो दिया है आत्मकथन, आत्मकथन क्या वो संकलित है? नहीं। सांख्य दर्शन बिल्कुल मतलब कि, अ, साख्य भाव की भक्ति, दास्य भाव की भक्ति और आत्मनिवेदन, ये तीनों एक प्रकार से नवधा भक्ति में शामिल है, जबकि आत्मकथन ये कोई भक्ति का प्रकार नहीं है, तो इसका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आसनों की कुल संख्या कितनी है? आसनों की कुल संख्या कितनी है? आसनों की संख्या कुल लगभग आपकी 84 लाख आसन के लगभग बताए जाते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। योग के प्रथम प्रणेता अथवा वक्ता माने गए हैं। योग के प्रथम प्रणेता अथवा वक्ता कौन माने गए हैं? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 84 लाख आसनों की कुल संख्या कितनी है? 84 लाख, ठीक।
आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, योग के प्रथम प्रणेता अथवा प्रथम वक्ता कौन माने जाते हैं? तो माने जाते हैं आपके भगवान Shankar Shiv. Option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न है, पाशुपत योग का प्रतिपादन किसने किया? तो पाशुपत योग का प्रतिपादन किया था भगवान शंकर स्वयं ने, मानी भगवान शिव ने। Option number A correct answer होगा। क्रिया योग में सम्मिलित तथ्य नहीं है। क्रिया योग में सम्मिलित तथ्य क्या नहीं है? तप, स्वाध्याय, नियम या ईश्वर प्राणिधान, बताएं। क्रिया योग में क्या संकलित नहीं है? तो क्रिया योग में आपका नियम नहीं संकलित है। क्रिया योग में सम्मिलित तथ्य कौन सा नहीं है? नियम नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पातंजलि योग यानी पातंजलि का योग सूत्र है, उसमें सूत्रों की संख्या कितनी है? तो पतंजलि के योग सूत्र में सूत्रों की संख्या कितनी है भैया? उसमें कितने सूत्र हैं? उसमें है 115 के आसपास सूत्र। Option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न, योग सूत्र में योग के कितने अंग माने गए हैं? योग सूत्र में योग के कितने अंग माने गए हैं? योग के आठ अंग माने गए हैं। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, मध्यकाल में योग का सर्वाधिक प्रचलित रूप था। मध्यकाल में योग का सर्वाधिक प्रचलित रूप कौन सा था? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। मध्यकाल में योग का सर्वाधिक प्रचलित रूप था हठ योग, लय योग, मंत्र योग या राजयोग। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा हठ योग, ठीक है। मध्यकाल में हठ योग का प्रचलन बहुत ज़्यादा रहा। नाथ संप्रदाय में प्रसिद्ध नाथ कौन है? मतलब प्रसिद्ध नाथ हैं कितने? नौ, सात, आठ या दस, कितने? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? नाथ संप्रदाय में प्रसिद्ध नाथों की संख्या कितनी है? नौ नाथ हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, नौ नाथों में प्रथम नाथ कौन कहे गए हैं? नौ नाथों में कौन प्रथम नाथ माने जाते हैं? बताएं इनमें से, चारों ऑप्शन में से कौन होंगे? नौ नाथों में से जो प्रथम नाथ हैं, मतलब उनका क्या नाम है? उनका नाम है मत्स्येंद्र नाथ। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नौ नाथों में से, नौ नाथों में थे प्रथम नाथ जो हैं वो कौन है? मत्स्येंद्र नाथ। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, आ ऑप्शन मत्स्येंद्र नाथ। गोरखनाथ के गुरु हैं मत्स्येंद्र नाथ, ये बात भी ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, भगवान शिव ने योग का प्रथम उपदेश किसे दिया था? तो भगवान शिव ने योग का जो प्रथम उपदेश दिया था किसको दिया था भैया? वो किसको दिया था? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो किसको दिया था? पार्वती माता को दिया था। बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, गोरक्ष संहिता की श्लोकों की संख्या कितनी है? गोरक्ष संहिता में श्लोकों की संख्या कितनी भैया? दो सौ श्लोक हैं गोरक्ष संहिता में, ठीक है। कितने श्लोक हैं? दो सौ। गोरक्ष संहिता की श्लोकों की संख्या दो सौ, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला प्रश्न है, गोरक्ष संहिता के प्रणेता कौन है? तो गोरख गोरक्ष संहिता के प्रणेता कौन है भाई? गोरक्ष संहिता के प्रणेता है आपके गोरखनाथ। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, हठ योग प्रदीपिका की रचना किसने की? हठ योग प्रदीपिका की रचना किसने करी है बताएंगे? स्वात्मा राम ने करी है। डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। हठ योग प्रदीपिका में योग के कितने अंग माने गए हैं? तो हठ योग प्रदीपिका में योग के कितने अंग माने गए हैं भैया? हठ योग प्रदीपिका में योग के कितने अंग बताए गए हैं? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। हठ योग प्रदीपिका में योग के कितने अंग माने गए हैं? तो उसमें योग के कितने अंग माने गए हैं? चार अंग माने गए हैं हठ योग प्रदीपिका में। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। घेरंड संहिता में योग के कितने अंग माने गए हैं? घेरंड संहिता में योग के कितने अंग माने गए हैं? सात अंग माने गए हैं। किसके द्वारा प्रतिपादित योग घटस्थ योग कहलाता है? बताएं, किसके द्वारा प्रतिपादित योग को घटस्थ योग कहते हैं? तो घेरंड के द्वारा प्रतिपादित योग को घटस्थ योग मतलब कि घटस्थ योग कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। तो घटस्थ योग कहते हैं किसको? घेरंड के द्वारा प्रतिपादित। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? A option. नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक काल में योग का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक काल में योग का जनक कहा जाता है किसको? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। आधुनिक काल में योग का जनक किसे कहा जाता है बताएं, इनमें से किसको कहते हैं? टी कृष्णमाचार्य को बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कैवल्य धाम लोनावला योग संस्थान, योग शोध संस्थान स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना किसने करी थी भैया? इसकी स्थापना करी थी स्वामी कुबलयानंद ने। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। कैवल्य धाम लोनावाला योग शोध शोध संस्थान की स्थापना स्वामी कुबलयानंद ने करी थी, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और फिर प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके। बताएं, डिवाइन लाइफ सोसाइटी की स्थापना किसने की? डिवाइन लाइफ सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई भाई? फटाफट से आप लोग बताएंगे, बताइएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? बिल्कुल ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वामी शिवानंद ने डिवाइन लाइफ सोसाइटी की स्थापना की है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, बिहार योग विद्यालय की स्थापना किसने की? तो बिहार योग विश्वविद्यालय मतलब बिहार योग विद्यालय की स्थापना किसने की? बिहार योग विद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई बताएंगे सभी लोग। बिहार योग विद्यालय की स्थापना जो करी गई है वो स्वामी सत्यानंद सरस्वती के द्वारा करी गई है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो मनाया जाता है 21 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी में दिया 21 जून करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया? प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो मनाया गया था वो 2015 में मनाया गया था। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा 2015।
अगला प्रश्न है, असंगत कथन का चयन कीजिए। असंगत कथन का चयन कीजिए, इनमें से बताएं फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे असंगत कौन सा है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखें इनमें से देखें साधन पाद में पचपन सूत्र हैं, विभूति पाद में पचपन सूत्र हैं, कैवल्य पाद में चौंतीस सूत्र हैं, ठीक है। इनमें से जो आपका समाधि पाद है उसमें पचपन सूत्र नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, यही आपका असंगत है। अगला प्रश्न है, गोरखनाथ के गुरु का क्या नाम था? गोरखनाथ के गुरु का नाम था मत्स्येंद्रनाथ, ठीक है। गोरखनाथ के गुरु का क्या नाम था? मत्स्येंद्रनाथ। गोरक्ष संहिता में कितने चक्र स्वीकार किए गए हैं? तो गोरक्ष संहिता में कितने चक्र स्वीकार किए गए भाई? गोरख संहिता में आपके छः चक्र स्वीकार किए गए हैं, ठीक है। कितने चक्र? छः चक्र। बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, गोरक्ष संहिता के अनुसार योगांग हैं। गोरक्ष संहिता के अनुसार योगांग कितने हैं? तो गोरक्ष संहिता के अनुसार योगों योग के अंग की संख्या कितनी है? योगांग बताएं, योगांग कितने हैं भाई? योगांग जो है आपके छः हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, गोरक्ष संहिता के अनुसार सर्वप्रथम आसन है। गोरक्ष संहिता के अनुसार सर्वप्रथम आसन कौन सा है? तो इसके अनुसार सर्वप्रथम जो आसन है वो आपका है पद्मासन और भद्रासन। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। गोरक्ष संहिता की श्लोकों की संख्या कितनी है? तो गोरक्ष संहिता में श्लोकों की संख्या कितनी है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। एक मिनट, ये बताएं गोरक्ष संहिता के अनुसार योगांग कितने हैं? तो गोरख संहिता के अनुसार योगांग जो है वो छः हैं। लेकिन अगला अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि गोरख, ये वाला गलत है, गोरक्ष संहिता के अनुसार सर्व सर्वप्रमुख आसन, सर्वप्रथम नहीं, सर्वप्रमुख आसन आपसे पूछा गया है। गोरख संहिता के अनुसार सर्वप्रमुख जो आसन बताया जाता है वो आपका बताया जाता है सिद्धासन और पद्मासन। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट, सिद्धासन और पद्मासन, डी ऑप्शन। गोरख संहिता में श्लोकों की संख्या कितनी है? तो गोरख संहिता में दो सौ श्लोक है लगभग। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चले अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्राकृतिक चिकित्सा का अन्य नाम बताएं। प्राकृतिक चिकित्सा का अन्य क्या नाम है? तो प्राकृतिक चिकित्सा के अन्य नामों में आपका देखें तत्व चिकित्सा, स्वाभाविक चिकित्सा और नैसर्गिक चिकित्सा। आप कुछ भी इसको कह सकते हैं प्राकृतिक चिकित्सा को, डी ऑप्शन सभी सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, प्राकृतिक चिकित्सा में कितने तत्वों से उपचार किया जाता है? तो प्राकृतिक चिकित्सा में पांच तत्वों से उपचार किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक मिनट, छह तत्वों से उपचार किया जाता है। कितने तत्वों से? छह तत्वों से उपचार किया जाता है। बाद में एक दूसरा एक शामिल है राम नाम जप ऐसे करके, ठीक है, यानी भगवान का नाम लेना, लास्ट वाला, ठीक है, मैंने आपको बताया था। आगे देखेंगे बाकी जो जल छित पावक गगन समीरा पंच तत्व मिल बना शरीरा, ये सब है। अगला प्रश्न, प्रकृति उपचार में उपयुक्त तत्व कौन सा नहीं है? तो प्रकृति उपचार में कौन सा तत्व शामिल नहीं है इनमें से? तो इनमें से जो है आपका पृथ्वी, आकाश और महत, ये सब शामिल है। अहंकार नहीं शामिल है, डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। त्रितापों में सम्मिलित नहीं है। त्रितापों में क्या संकलित नहीं है भाई बताएं, त्रितापों में क्या संकलित नहीं है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो त्रि त्रितापों में क्या संकलित नहीं है इनमें से? आध्यात्मिक, सामाजिक या अधिभौतिक या अधिदैविक? बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? त्रितापों में सम्मिलित नहीं है। त्रितापों में सम्मिलित क्या नहीं है? सामाजिक इसमें से नहीं है। आध्यात्मिक, अधिदैविक और अधिभौतिक ये सब संकलित है, ठीक है। बी ऑप्शन सामाजिक नहीं संकलित है। प्रकृति उपचार हेतु किसका प्रयोग नहीं होता है? प्रकृति उपचार हेतु किसका प्रयोग नहीं होता है? तो प्रकृति उपचार में औषधि का प्रयोग नहीं होता है इनमें से। जल का प्रयोग करते हैं, मिट्टी का और वायु का, इन तीनों चीज़ों का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक प्रकृति चिकित्सा प्रणाली के जनक किसे माना जाता है? बताइएगा। आधुनिक प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली का जनक किसे माना जाता है? तो किसको मानते हैं? डॉक्टर बिंसेज प्रिंसेस को मानते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, भारत में प्राकृतिक चिकित्सा के पुनः प्रसार का श्रेय किसको जाता है? तो भारत में पुनः प्रसार का श्रेय जो है प्राकृतिक चिकित्सा को किसको जाता है? किसको जाता है भैया? डॉक्टर वेंकट चेलापति शर्मा को। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे। अगला प्रश्न है, लूने की पुस्तक न्यू साइंस ऑफ हीलिंग का सर्वप्रथम किस भारतीय भाषा में अनुवाद हुआ? बताएं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास। लूने की पुस्तक न्यू साइंस ऑफ हीलिंग का सर्वप्रथम किस भाषा में अनुवाद हुआ? तो उसका तेलुगु भाषा में सर्वप्रथम अनुवाद हुआ था। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तेलुगु भाषा में अनुवाद हुआ। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, लूने कूने की पुस्तक, लूने कूने की पुस्तक, लूने कूने की पुस्तक का प्रथम हिंदी अनुवाद किसने किया? तो इनकी जो हिंदी में अनुवाद हुआ था प्रथम, वो किसने किया था? वो कृष्ण स्वरूप श्रोत्रिय ने किया था। बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। महात्मा गांधी किस प्राकृतिक चिकित्सा से सर्वाधिक प्रभावित थे? बताएं किसके? तो महात्मा गांधी किस प्राकृतिक चिकित्सक से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे? तो महात्मा गांधी जो थे वो किससे प्रभावित थे भैया? वो एडोल्फ जुस्ट से प्रभावित थे। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडोल्फ जुस्ट की पुस्तक का क्या नाम है? एजो एडोल्फ जुस्ट जो है ये भी प्राकृतिक चिकित्सक हैं, इनका क्या नाम है, मतलब इनकी पुस्तक का क्या नाम है? इनकी पुस्तक है return of nature, return of nature. Option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न, प्राकृतिक चिकित्सा के आधारभूत सिद्धांत कितने हैं? प्राकृतिक चिकित्सा के आधारभूत सिद्धांत कितने भाई बताएं? प्राकृतिक चिकित्सा के आधारभूत सिद्धांतों की अगर बात की जाए तो कितने हैं बताइएगा सभी लोग। प्राकृतिक चिकित्सा के आधारभूत सिद्धांत जो हैं वो दस हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। देखिए प्रश्न, योगांगों की संख्या कितनी है बताइएगा, सभी लोग बताने का प्रयास करेंगे, <coughs> फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। योगांगों की संख्या कितनी है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये बताने का प्रयास करेंगे। योग अंगों की संख्या कितनी है बताएं, योगांगों की संख्या कितनी है? योग क्या है? योग चित्त वृत्ति निरोधा, मतलब चित्त की वृत्तियों का ही निरोध ही योग होता है, ठीक है। वृत्तियां कितनी होती हैं? वृत्तियां पांच प्रकार की होती हैं, प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा और स्मृति। ये बात आप ध्यान रखेंगे, ओके।
क्लियर? प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है? अच्छा, प्राणायाम कितने होते हैं? चार प्राणायाम होते हैं, एक रेचक होता है, एक पूरक होता है, एक केवल कुंभक होता है और एक सहित कुंभक होता है। ठीक है, ये बात यानी कुंभक को दो भागों में बांट दिया जाता है। हम लोग अभी तक केवल यही जानते थे कि भाई रेचक, पूरक और कुंभक होता है, लेकिन कुंभक दो भागों में होता है, एक केवल कुंभक और एक सहित कुंभक। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, कुंभक क्या होता है? तो कुंभक मतलब कि जब आप वायु को रोक लेते हैं अंदर, वही कुंभक होता है। पूरक आपका होता है जब आप वायु को ग्रहण करते हैं। ठीक है, कुंभक का मतलब क्या होता है? कुंभक माने जब आप वायु को रोकते हैं, ठीक है, वो कुंभक होता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। और रेचक क्या होता है? जब आप प्राणवायु को बाहर फेंकते हैं तो वो आप मतलब बाहर निकालते हैं हवा को अंदर से, तो रेचक होता है। पूरक जब आप अंदर लेते हैं हवा को तो पूरक होता है। कुंभक यानी हवा को रोक लेना अंदर, ठीक है, ये होता है। योगांगों की संख्या कितनी है बताने का प्रयास करेंगे। योगांगों की संख्या कितनी है फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। योगांगों की संख्या कितनी है भैया, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सा ऑप्शन, यानी आठ है। योगांगों की संख्या कितनी भैया? योगांगों की संख्या कितनी है? आठ है योगांगों की संख्या। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखेंगे योगांग इनमें से कौन सा नहीं है। योगांग इनमें से अष्टांग योग जो है वही आपका है। ठीक है, यम नियम ये सब आपके जो है आसन, ठीक है, प्राणायाम, प्रत्याहार, यही सब होते हैं। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ध्यान, धारणा, समाधि, ठीक है। तो बताएं योगांग क्या नहीं है? तो यम है, नियम भी है और प्राणायाम, यम नियम प्राणायाम ये सब योगांग हैं, जबकि ईश्वर परिधान ये नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, यम कितने होते हैं बताएं। यम कितने हैं भैया? तो यम की अगर बात की, यम पांच प्रकार के होते हैं। डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। यम इनमें से कौन सा यम नहीं है? इनमें से कौन सा यम नहीं है भैया? देखें अहिंसा, आस्तेय और अपरिग्रह ये सब यम के अंतर्गत आते हैं, असत्य नहीं आता है। डी बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आस्तेय क्या होता है बताएं। आस्तेय क्या है? आस्तेय की अगर बात की है तो आस्तेय होता है चोरी ना करना। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। नियम कितने हैं बताएं। नियम कितने होते हैं बाबू? नियम की अगर बात की जाए तो नियम कितने हैं फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। नियम कितने हैं? नियम की अगर बात की तो नियम जो हैं वो पांच होते हैं। नियम कितने हैं? पांच हैं। Option number A correct answer हो जाएगा। इनमें से कौन सा नियम नहीं है बताएं। इनमें से कौन सा नियम नहीं है? यानी इनमें से देखें शौच, संतोष, स्वाध्याय ये सब नियम होते हैं, समाधि नियम नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, तप क्या है? तप की अगर बात करें तप क्या है फटाफट से आप बताएंगे। तप जो है द्वंद्व सहना ही तप है। क्या? द्वंद्व सहना ही तप कहलाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तप क्या है भैया? तप जो है द्वंद्व सहना ही तप कहलाता है। ठीक है, इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तप द्वंद्व सहना ही तप कहलाता है, ए ऑप्शन। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सभी रत्नों की उपस्थिति किस यम नियम की दृढ़ता से होती है बताएं। सभी सभी रत्नों की उपस्थिति किस यम नियम की दृढ़ता से होती है? तो आस्तेय से होती है। सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न है, वीर लाभ किसी दृढ़ता से होता है? वीर लाभ किस दृढ़ता दृढ़ता से होता है? तो वो होता है आपका ब्रह्मचर्य से। ब्रह्मचर्य से वीर लाभ होता है, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, किस नियम की दृढ़ता से, किस नियम की दृढ़ता से शरीर के प्रति घृणा उत्पन्न होती है? बताएं, किस नियम की दृढ़ता से शरीर के प्रति घृणा उत्पन्न होती है? तो शौच से। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, तपस्या का फल क्या है? तपस्या का फल क्या होता है? सिद्धि प्राप्ति, ईश्वर दर्शन, वीर लाभ या समाधि सिद्धि। तपस्या का फल क्या होता है भैया? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तपस्या का फल क्या होता है? तो तपस्या का फल क्या होता है? सिद्धि प्राप्ति करना। Option number A correct answer होगा। आसन का लक्षण है, आसन का क्या लक्षण होता है? आसन का लक्षण होता है भाई सुखदायकत्व। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, तो इस तरीके से आप लोग बहुत सारे प्रश्नों को समझ पा रहे हैं। आगे देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके, देखेंगे सभी लोग। अगर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर है ये सब, ठीक है। बताएं, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, स्वात्मा राम के गुरु का क्या नाम था? बताएं, स्वात्मा राम के गुरु का गुरु का क्या नाम है? स्वात्मा राम के गुरु का क्या नाम है भाई? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। स्वात्मा राम के गुरु का क्या नाम है बताइएगा। तो स्वात्मा राम के गुरु का क्या नाम है भाई? श्रीनाथ। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, हठ योग विद्या का उद्देश्य है। हठ योग विद्या का क्या उद्देश्य है? तो हठ योग विद्या का क्या उद्देश्य है फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। हठ योग विद्या का उद्देश्य आपका क्या है इनमें से? बिल्कुल राजयोग की प्राप्ति हठ योग विद्या का उद्देश्य है। डी ऑप्शन राइट आंसर होगा इसका। योग अभ्यास को नष्ट करने का कारण क्या नहीं है इनमें से? योग अभ्यास को नष्ट करने का क्या कारण नहीं है इनमें से? देखिए निश्चय ये कोई कारण नहीं होता योग अभ्यास को नष्ट करने से। अत्याहार, जनसंग और प्रजल्प ये सभी नष्ट कर सकते हैं योग अभ्यास को। अगला प्रश्न, योग अभ्यास की सिद्धि का कारण नहीं है। योग अभ्यास की सिद्धि का कारण क्या नहीं है? जो है लौल्यम, ये योग सिद्धि की <coughs> योग अभ्यास की सिद्धि का कारण नहीं है। उत्साह, तत्वजाल और जनसंग प्रत्याग ये सब योग अभ्यास की सिद्धि के कारण है, लौल्यम नहीं है। Option number B correct answer होगा। हठ योग का प्रथम अंग कौन सा है बताएं? हठ योग का प्रथम अंग, हठ योग का प्रथम अंग आपका है आसन। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, आसन का लाभ नहीं है इनमें से। आसन का लाभ क्या नहीं है? आलाघवम जो है ये आसन का लाभ नहीं है। इसके अलावा जो है स्वर्थयम, ठीक है, और आरोग्यम जो है अंग लाघवम, ये सब आसन के लाभ हैं, जबकि आलाघवम नहीं होता। अगला प्रश्न, स्वात्मा राम द्वारा कथित प्रथम आसन कौन सा है? स्वात्मा राम द्वारा कथित प्रथम आसन बताएं। स्वात्मा राम द्वारा कथित आसन जो है इनमें से वो है आपका स्वास्तिक आसन। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्वास्तिक की भांति जब शरीर बना लेते हैं वो स्वास्तिक आसन होता है, ठीक है। तो स्वात्मा राम के द्वारा कथित आसन जो है वो है स्वास्तिक आसन। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे। अगला प्रश्न, मत्स्येंद्र के प्रवक्ता कौन है? मत्स्येंद्र के प्रवक्ता है Matsyanath, option number B correct answer हो जाएगा। मतलब मत्स्येंद्र आसन के प्रवक्ता कौन है? मत्स्यनाथ हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस आसन को आसनों में अग्रगण्य माना जाता है? इनमें से बताएं किस आसन को अग्रगण्य मान अग्रगण्य मानते हैं? इनमें से कौन सा आसन सबसे बढ़िया है या अग्रगण्य है, अग्रणी है? बताएं इनमें से कौन सा आसन अग्रणी है भाई? तो इनमें से आपका जो पश्चिम मतलब कि पश्चिम पश्चिम तानासन है, ये सबसे अग्रणी है। दा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। धरती पर पीठ के बल सीधे लेट जाना क्या कहलाता है? शवासन, मृतासन या मयूरासन या उत्तानासन या फिर सिद्धासन? बताएं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धरती पर पीठ के बल सीधे लेट जाना शवासन या मृतासन कहलाता है। आ ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। हठ प्रदीपिका के अनुसार भगवान शंकर प्रोक्त आसनों की संख्या कितनी है? हठ प्रयोक्ता में भगवान शंकर ने के अनुसार जो योग बताए गए हैं कितने बताए गए हैं? कितने बताए गए भैया वो फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे, बताइए। हठ योग में प्रश्न क्या पूछा गया आपसे? हठ हठ प्रदीपिका में हठ प्रदीपिका के अनुसार भगवान शंकर प्रोक्त आसनों की संख्या कितनी है? तो इसकी संख्या कितनी है भाई? चौबीस है, मतलब चौरासी है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा चौरासी, ठीक है, चौरासी है। भगवान शंकर के द्वारा कथन आसन जो है वो चौरासी हैं। कितने आसन हैं? चौरासी। और इससे पहले एक एक प्रश्न हम लोगों ने देखा था शुरुआत में, वो कौन सा प्रश्न था? वो आपका था कि आसनों की कुल संख्या कितनी है, ये प्रश्न पूछा गया था। और ये किसी के बारे में नहीं पूछा गया था कि किसने बताया है किसने नहीं बताया है। चौरासी आसन बिल्कुल चौरासी लाख नहीं हो सकते भाई, चौरासी ही राइट आंसर उसका भी होगा, चौरासी ही कर लेंगे, ठीक है। चौरासी लाख आसन कहाँ से होंगे, खुद ही सोचो, बुक में थोड़ा सा गड़बड़ दिया होगा। चले आगे देखेंगे, चौरासी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, स्वात्माराम जी द्वारा स्वीकार्य चार सारभूत आसनों में सम्मिलित नहीं है कौन सा? कौन सा नहीं सम्मिलित है, इस पर फोकस करेंगे, ठीक है। तो इनमें से कौन सा संकलित नहीं है, प्रश्न ये पूछा गया है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताएं। प्रश्न है स्वात्माराम जी द्वारा स्वीकार्य चार सारभूत आसनों में सम्मिलित नहीं है, तो जो सारभूत आसन है उनमें, अच्छा स्वात्माराम द्वारा कथित प्रथम आसन जो है वो स्वास्तिक आसन जरूर है, ठीक है, लेकिन वो स्वीकार्य चारभूत आसनों में सम्मिलित नहीं है आपका स्वास्तिक आसन, ठीक है। Option number B correct answer होगा। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, हठ योग प्रदीपिका के अनुसार सर्वोत्तम आसन कौन सा है? हठ योग प्रदीपिका के अनुसार सर्वोत्तम आसन बताएं।
हठ योग प्रदीपिका के अनुसार सर्वोत्तम आसन कौन सा इनमें से? स्वास्तिक आसन, सिद्धासन, सिद्ध या सिंहासन या पद्मासन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका? बिल्कुल सिद्धासन जो है ये सर्वोत्तम आसन माना जाता है। मानव शरीर में नाड़ियों की संख्या कितनी है बताएं? मानव शरीर में नाड़ियों की संख्या कितनी है भाई? नाड़ियों की संख्या कितनी है? नाड़ियों की संख्या लगभग कितनी है भाई? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो लगभग बहत्तर हजार मानव शरीर में नाड़ियों की संख्या, नाड़ी जो है बहुत सारी नाड़ियाँ हैं। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो है इसका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन, स्क्रीन पर आ चुका है। सही युग्म का चयन कीजिए, इनमें से सही युग्म कौन सा है बताएं? सही युग्म का चयन कीजिए। प्राणायाम लघुता, ध्यान निर्लिप्तता, समाधि प्रत्यक्षीकरण या फिर षटकर्म दृढ़ता। बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। राइट आंसर इसका क्या होगा? बिल्कुल ए ऑप्शन जो है प्राणायाम लघुता, ये आपका सही युग्म है, बाकी सारे गलत हैं, ए ऑप्शन। अगला प्रश्न, षट कर्मों में परिणत नहीं है, षट करणों में परिणि मतलब कि परिगणित नहीं है कौन? षट कर्मों में पर, परिगणित क्या नहीं है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। षट कर्मों में परिगणित नहीं है धौती, लौकिकी, कपालभाति या प्राणायाम। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राणायाम जो है षट कर्मों में परिगणित नहीं है। धौती, लौकिकी, कपालभाति ये सब संकलित है। धौती क्रिया नहीं है, धौती क्रिया नहीं है, धौती क्रिया इनमें से कौन सी नहीं है भाई? देखिए वास जो है धौती क्रिया नहीं है, मूल शोधन, अंतर्धौती और हद धौती ये सब हैं। अगला प्रश्न, अंतर्धौती क्रिया के कितने भेद हैं? अंतर्धौती क्रिया के कितने भेद हैं? चार भेद हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। बहिष्कृत किसका प्रकार है बताएं? बहिष्कृत किसका प्रकार है? धौती का प्रकार है बहिष्कृत। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। बहिष्कृत किसका प्रकार है भैया? बहिष्कृत जो है धौती का प्रकार है। ओके, बहिष्कृत किसका प्रकार है? बहिष्कृत आपका जो है धौती का प्रकार है, तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सा ऑप्शन। अगला प्रश्न है, अंतर्धौती का भेद नहीं है। अंतर्धौती का क्या भेद नहीं भैया? पृथ्वी सार अंतर्धौती का भेद नहीं, बाकी वात सार, वारिसार और अग्निसार ये है। अगला प्रश्न, किस क्रिया में नाभि ग्रंथि को सौ बार मेरुदंड से लगाया जाता है? किस क्रिया में बताएं? तो किस क्रिया में? अग्निसार क्रिया में नाभि ग्रंथि को सौ बार मेरुदंड से लगाया जाता है। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, काक चंचू के समान मुख से वायुयान किस प्रक्रिया मतलब किस क्रिया में होता है बताएं? बताएं किस क्रिया में होता है? वातसार में काक चंचू के समान <coughs> मुख से वायु पान की, की मतलब वायु पान मतलब कि वायु को ग्रहण करना किस क्रिया में शामिल होता है? तो किस क्रिया में शामिल होता है वो? वो आपका शामिल होता है किसमें भाई? बिल्कुल वातसार में। अगला प्रश्न है, बहिष्कृत क्रिया में वायु कितने समय तक अंदर मतलब उदर में यानी पेट में रोकनी हो चाहिए बहिष्कृत क्रिया में? तो बहिष्कृत क्रिया में आधा प्रहर तक जो है आपको रोकनी चाहिए। कितने प्रहर तक भाई? आधा प्रहर तक आपको बहिष्कृत क्रिया में, बहिष्कृत क्रिया में क्या करना चाहिए? बहिष्कृत क्रिया जो होती, बहिष्कृत धौती होती है, बहिष्कृत धौती, इसमें कौवे जैसा मुख बना करके धीरे धीरे वायु का पान करना चाहिए। वायु को लगभग डेढ़ घंटे पेट में रोक करके मल द्वार से बाहर निकाल निकालना ही बहिष्कृत धौती कही जाती है। तो ठीक है, आधा पहर इसमें जो होगा आपका ये डेढ़ घंटे के बराबर ही होता है लगभग, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, क्लियर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। कौन सा होगा? बा ऑप्शन, बहिष्कृत क्रिया में, ठीक है। बहिष्कृत क्रिया में वायु को जो है लगभग डेढ़ घंटे तक अंदर रखा जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, दंत धौती क्रिया में सम्मिलित नहीं है। दंत धौती क्रिया क्या होती है? दंत धौती क्रिया की अगर बात की जाए, बताएं दंत धौती क्रिया क्या होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करें। दंत धौती क्रिया जो होती है उसकी अगर बात की है तो ये पांच स्थान इसके बताए गए हैं। उसमें आपका दंत मूल, ठीक है, जिह्वा मूल, और इसके अलावा वामकर्ण मूल, तो जिह्वा मूल ये है। इसके अलावा आपका वामकर्ण रंध्र, दक्षिणा कान रंध्र, ठीक है, कर्ण रंध्र, ठीक है, ये शामिल है आपका। कपाल रंध्र भी शामिल है, कर्ण शामिल है, नासा रंध्र जो है इसमें आपका नहीं शामिल होता है, ठीक है। तो प्रश्न क्या, दंत धौती मतलब कि केला, हल्दी अथवा बेंत के दंड को हृदय के मध्य धीरे धीरे प्रविष्ट करा करके पुनः धीरे धीरे बाहर निकालना ही दंड धौती होता है, ठीक है। बमन धौती होता है भोजन के बाद में कंठ तक जल पी करके क्षण भर ऊपर की ओर देख करके उस जल का वमन करना मतलब उल्टी करना, वमन धौती कहलाता है, ठीक है। वास धौती भी होता है, चार अंगुल चौड़ा पतला कड़ा कपड़ा जो है धीरे धीरे मुख में निकलना और फिर से उगलना ही वास धौती कहलाता है। वास धौती से किन रोगों का नाश होता है? वास धौती करने से क्या होता है? गुल्म, ज्वर, प्लीहा, कुष्ठ, कफ, पित्त, ऐसे तमाम प्रकार के रोग जो होते हैं खत्म हो जाते हैं। तो ये सब धौती के प्रकार होते हैं, ठीक है। तो यही आपको मैं बताना चाह रहा था। तो इसमें दंत धौती क्रिया में क्या सम्मिलित नहीं है, दंत धौती क्रिया में क्या संकलित नहीं, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे, बताइएगा। दंत धौती क्रिया में सम्मिलित नहीं है, तो दंत धौती क्रिया में क्या सम्मिलित नहीं है बताएं इनमें से। बिल्कुल आपका नासारंध्र नहीं संकलित है, डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, जिह्वा मूल धौती में किस अंगुली मतलब किस अंगुली से जिह्वा मूल को नहीं घिसना चाहिए? तो किस अंगुली से नहीं घिसना चाहिए? तो कनिष्ठता से नहीं घिसना चाहिए, कनिष्ठ यानी कानी उंगली जो है आपके हाथ की कनिष्ठता, ठीक है। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा, सबसे छोटी वाली उंगली।
अगला प्रश्न, जिभुआ मोल धोती दिन में कितनी बार करनी चाहिए? जिभुआ मोल धोती जो है दिन में कितनी बार करनी चाहिए? दिन में आप इसको दो बार कर सकते हैं, ठीक है। कितनी बार कर सकते हैं भाई? दिन में आप इसको दो बार कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। ये सब आपकी धोती के प्रकार होते हैं, ओके। ये सब आपको क्रिया अच्छे तरीके से समझनी चाहिए, ठीक है। वास धोती, वामन धोती, दंड धोती, ठीक है, ये सब आपकी धोती होती हैं, ओके। तो ये सब आपको थोड़ा सा जाननी पड़ेगी और इसको विस्तार से आपको समझाने का टाइम आपको मिला नहीं, ठीक है, इसीलिए समझा नहीं पाया। बाकी धोती ये सब होती है। अंतर्धौती एक होती है, अंतर्धौती चार प्रकार की होती है, वातसार, वारिसार, अग्निसार और बहिष्कृत। धौती की बात की तो धौती भी चार प्रकार की होती है, अंतर्धौती, दंत धौती, हत धौती और मूल शोधन, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। वातसार धौती जानते हैं क्या होती है? कौवे की चोंच के समान मुख बना करके वायु को धीरे धीरे पी करके पेट में घुमा करके मुख से वायु को धीरे धीरे निकालना ही वातसार धौती होती है। इसके पहले मैंने आपको बताया था वातसार धौती के बाद में हमने बताया था आपको बहिष्कृत धौती। बहिष्कृत धौती जो होती कौवे जैसा मुंह बना करके धीरे धीरे वायु को आप अंदर लें, उसके बाद में वायु को डेढ़ घंटे पेट में रोकें, उसके बाद में फिर मल द्वार के से उसको बाहर निकाल दें, ये होती है आपकी बहिष्कृत धौती, ठीक है। तो इस तरीके से ये धौती के प्रकार होते हैं जो कि एक प्रकार से prakritik chikitsa में इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। तो ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण थे जो मैंने आपको बता दिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखेंगे। अगली जो वीडियो आएगी जो एक प्रकार से हो सकता है 308 वाली वीडियो मैं दे दूँ, अगले जो पेपर हैं। बाकी अगर देखेंगे तो यहीं से लगभग वो भी उसमें भी फंस जाएंगे। इससे पहले वाली वीडियोज़ आप देख लीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।